दोस्तों स्वागत है आप सब लोगों का इस चैनल के एक और नए वीडियो में। कल 2 अक्टूबर था, यानी कि गांधी जयंती का दिन था। गांधी जयंती के दिन पर भी लेकिन अलग अलग लोगों की अलग अलग टाइप की हिपोक्रेसी निकलकर सामने आई। कुछ लोगों की हिपोक्रेसी निकालकर आपके सामने इस वीडियो में रखने वाला हूं और उन तमाम लोगों को पूरी तरीके से इस वीडियो के माध्यम से एक्सपोज करने वाला हूं। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आप सब लोगों से एक अपील करना चाहूंगा, एक गुजारिश करना चाहूंगा कि अगर आप लोग इस लड़ाई में हमारे साथ हैं, हमारे देश को बचाने की इस लड़ाई में हमारे साथ हैं, तो नीचे दिए हुए लाइक के बटन को जरूर दबाएं और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। आपको बता देना चाहता हूं कि एक्चुअली गांधी जी कितने ग्रेट आदमी थे। गांधी जी इतने ग्रेट आदमी थे कि उन्होंने बिना हथियार उठाए हमारे देश को आज़ादी दिलाई। गांधी जी इतने ग्रेट आदमी थे कि आज की डेट में सिर्फ हमारे देश के नहीं बल्कि पूरे वर्ल्ड के लोग उनके आगे झुककर उनको नमन करते हुए नजर आते हैं। गांधी जी इतने ग्रेट आदमी थे कि आज की डेट में सुप्रीम लीडर्स तक है ना, चाहे पीछे से कुछ भी बात बोले, लेकिन दुनिया के सामने उनको गांधी के आगे अपना सर झुकाना ही पड़ता है, गांधी के नाम की माला जपनी ही पड़ती है, चाहे फिर उनके अंधभक्तों को कितनी ही मिर्चें क्यों ना लगती रहे। इसी तरीके से कल फिर से हमारे सुप्रीम लीडर्स निकल कर आए और गांधी जी के आगे झुकने का काम किया। किस तरीके से गांधी जी के आगे झुके, किस तरीके से उनको नमन किया, आपको दिखाना चाहता हूँ। सबसे पहले निकल कर आए नरेंद्र मोदी, जो कि हर रेस में सबसे आगे रहना चाहते हैं। पता नहीं किस बात की जल्दी है इनको। इन्होंने सबसे पहले निकल के ठा एक ट्वीट मार दिया, जहां पर ट्वीट में इन्होंने लिखा, आपकी स्क्रीन पर देखिए ट्वीट को, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को उनकी जन्म जयंती पर विनम्र श्रद्धांजलि। पूज्य बापू का जीवन और आदर्श देश की हर पीढ़ी को कर्तव्य पथ पर चलने के लिए प्रेरित करता रहेगा। आह, इतनी बढ़िया बातें बोली गांधी जी के लिए। ऐसा लगेगा आपको कि गांधी का परम भक्त अगर कोई है तो वो नरेंद्र मोदी ही है, इनके अलावा कोई भी नहीं है। लेकिन एक और निकल कर आए उसके बाद योगी आदित्यनाथ। योगी आदित्यनाथ ने तो और एक नेक्स्ट लेवल का काम कर दिया। योगी आदित्यनाथ ने ट्वीट करा और ये बात बोली कि अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस की सभी प्रदेशवासियों को हार्दिक शुभकामनाएं। आइए हम सभी अहिंसा के सिद्धांतों और राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी के शिक्षा एवं आदर्शों के अनुसरण का प्रण लेकर इस दिवस को सार्थकता प्रदान करें। योगी आदित्यनाथ सिर्फ यहीं पर नहीं रुके। योगी आदित्यनाथ ने इसके साथ एक वीडियो भी ट्वीट करने का काम किया जिसमें नरेंद्र मोदी अफसोस काफी पीछे रह गए। जरा देखिए पहले इस वीडियो को, उसके बाद आगे बात करें। तो देखा आपने योगी आदित्यनाथ का वीडियो। योगी आदित्यनाथ यहां पर गांधी जी की स्टैचू के ऊपर माला चढ़ाते हुए नजर आ रहे हैं, उनको नमस्ते, उनको नमन करते हुए नजर आ रहे हैं, उनके आगे अपना सर झुकाने का काम कर रहे हैं। इसके बाद अंधभक्तों को बहुत मिर्चें लगी होंगी, लेकिन यही हमारे देश की इस टाइम की सच्चाई है कि गांधी जी के आगे बड़े बड़े नेताओं को भी झुकना पड़ता है। लेकिन आगे आपको दिखाना चाहता हूं कि आखिरकार सच्चाई क्या है, जहां पर आपको दिखाने की कोशिश करी जा रही है कि मैं गांधी का सबसे बड़ा भक्त हूं। मोदी जी कह रहे हैं मैं सबसे बड़ा भक्त हूं, योगी जी कह रहे हैं मैं सबसे बड़ा भक्त हूं, अमित शाह निकल कर आए उन्होंने भी कहा मैं सबसे बड़ा भक्त हूं। लेकिन इन लोगों की एक्चुअल सच्चाई क्या है अब मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से दिखाना चाहता हूं। जरा देखिए अपनी स्क्रीन के ऊपर जहां पर एक तरफ गांधी जी के बड़े बड़े बातें करी जा रही थी, उनके कसीदे कसे जा रहे थे, उनकी शान में बड़ी बड़ी बातें बोली जा रही थी, वहीं दूसरी तरफ हमारे देश में आखिरकार क्या क्या खबरें निकलकर हमारे सामने आ रही थी। सबसे पहले आपको दिखाना चाहूंगा बीबीसी हिंदी की एक खबर, जहां पर लिखा हुआ है कि गांधी जयंती पर हिंदू महासभा ने गोडसे की प्रतिमा पर चढ़ाई माला, और इसकी एक वीडियो भी बाकायदा सामने आई। ये वीडियो भी जरा देखिए एक बार, उसके बाद आपको समझ आएगा कि आखिरकार देश के सुप्रीम लीडर्स कितने बड़े हिपोक्रेट हैं, यानी कि दोगले हैं।
जनता को आप मूर्ख समझना बंद कर दीजिए।
अब सोचिए जरा, जहां पर एक तरफ गांधी को नमन करने का काम किया जा रहा है, दिखाया जा रहा है कि हम लोग गांधी के सबसे बड़े भक्त हैं, उसी देश में गोडसे को माला चढ़ाई जा रही है। वो गोडसे जिसने महात्मा गांधी का असैसिनेशन करने का काम किया, वो गोडसे जो कि हमारे देश का सबसे पहला आतंकवादी है। अगर सच में नरेंद्र मोदी महात्मा गांधी के इतने बड़े भक्त होते तो क्या हिंदू महासभा की इतना करने की हिम्मत होती? डेफिनेटली नहीं होती। लेकिन नाथूराम गोडसे की भक्ति सिर्फ यहीं तक खत्म नहीं होती। आपको दिखाना चाहूंगा एक और खबर आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर, ये देखिए जरा। Mahesh Manjrekar announces next Godse on Mahatma Gandhi's 152nd birth anniversary, यानी कि महेश मांजरेकर जो कि एक थर्ड क्लास फिल्म डायरेक्टर है, उसने एक नया अनाउंसमेंट किया जहां पर उसने बोला कि वो गोडसे नाम की एक नई फिल्म बनाने वाला है, वो भी किस दिन? महात्मा गांधी के बर्थडे वाले दिन। सोचिए, महात्मा गांधी के जन्म दिवस पर इस तरीके की बातें उनके असैसिनेटर के लिए बोली जाती हैं और हमारे देश के सुप्रीम लीडर्स हैं ये सारा तमाशा देखते रहते हैं बैठ के। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं उनको अच्छा लग रहा होता है तमाशा। और अब देखिए गोडसे भक्ति का सबसे बड़ा प्रमाण, जरा देखिए अपनी स्क्रीन के ऊपर, ये वो हैशटैग ट्रेंड है जो कल पूरे दिन चलने का काम कर रहा था। और ये पहली बार ऐसा नहीं है, पिछले कई सालों से लगातार ये चीज हमारे को देखने को मिल रही है कि महात्मा गांधी के जन्म दिवस पर या फिर जिस दिन उनका असैसिनेशन हुआ था उन दोनों ही दिन पर नाथूराम गोडसे अमर रहे या फिर नाथूराम गोडसे जिंदाबाद के ट्रेंड, हैशटैग ट्रेंड्स चलाए जाते हैं। उसी तरीके से कल भी नाथूराम गोडसे का हैशटैग ट्रेंड चलाया जा रहा था, लेकिन इस हैशटैग ट्रेंड ने दो रुपए वाले चड्डीधारी चिंटू ने कल सुप्रीम लीडर्स को पूरी तरीके से इस ट्रेंड में लपेटने का काम कर लिया। किस तरीके से अभी आपको दिखाऊंगा, लेकिन सबसे पहले आपको दिखाना चाहूंगा कि क्या क्या ट्वीट इस पे डाले जा रहे थे और कौन थे वो लोग जो इस पे ट्वीट करने का काम कर रहे थे। भैरव झा को जरा देखिए, ये एक फोटो डालते हैं और लिखते हैं कि नाथूराम गोडसे जिंदाबाद, मैक्सिमम रिट्वीट गाइज। उसके बाद कौन है ये भैरव झा भगवाधारी, आप जरा देख लीजिए एक बार अपनी स्क्रीन के ऊपर, उसकी भी पूरी इंफॉर्मेशन मैंने निकाली है। Official account of Bhairav Jha fifteen, ABVP Bihar, son of Bharat Mata political, Bharat Bharatiya Janata Party media प्रभारी। इनको इनफैक्ट काफी बड़े बड़े लोग फॉलो करते हैं, जो भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता हैं, जो वेरीफाइड नेता हैं, वो भी इस आदमी को फॉलो करने का काम करते हैं। यानी कि मतलब साफ है, मतलब ये है कि भारतीय जनता पार्टी के बड़े बड़े लीडर्स ऐसे हैशटैग ट्रेंड को सपोर्ट कर रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ नरेंद्र मोदी और योगी आदित्यनाथ ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं जैसे वो महात्मा गांधी के सबसे बड़े भक्त हैं और महात्मा गांधी के खिलाफ एक भी शब्द नहीं सुन सकते। ये है असली हिपोक्रेसी। इसके आगे आपको और भी दिखाना चाहता हूं, प्रमोद कुमार कुशवाहा, इन लोगों ने इस टाइप के ग्राफिक्स ट्वीट करे जिनका मैं इस वीडियो में जिक्र भी नहीं करना चाहता, लेकिन लगातार ये ऐसे अकाउंट्स हैं जो भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए हैं। एक और अकाउंट आपको दिखाना चाहूंगा, भगवा प्रेमी राम भक्त, ये भी लगातार कल पूरे दिन ऐसी ट्वीट करते रहे और ये भी भारतीय जनता पार्टी का एक बड़ा हिस्सा है। हिमांशु विशिष्ट एक और भक्त हैं जिन्होंने कल पूरे दिन इसी हैशटैग ट्रेंड को आगे बढ़ाने का काम किया। इसके अलावा आपको एक और नाम दिखाना चाहता हूं जो कि है ऋषि राजपूत। ये आदमी भी कल इसी हैशटैग पे ट्वीट करने का काम कर रहा था, इसी हैशटैग को आगे बढ़ाने का काम कर रहा था, जिससे साफ पता चलता है कि इसकी आइडियोलॉजी क्या है। लेकिन इसका बायो प्रोफाइल क्या कहता है ट्विटर का, जरा देखिए एक बार अपनी स्क्रीन के ऊपर। Nationalist, BJP worker, hardcore supporter of Shri Narendra Modi, followed by Piyush Goyal office, यानी कि पीयूष गोयल जो कि हमारे देश के कैबिनेट मिनिस्टर हैं, एक बड़े पार्ट हैं भारतीय जनता पार्टी के, वो फॉलो करते हैं ऐसे लोगों को जो कि कल नाथूराम गोडसे अमर रहे या फिर नाथूराम गोडसे जिंदाबाद के नारे लगा रहे थे। ये है असली हिपोक्रेसी जिसको मैं एक्सपोज करके आपके सामने रखना चाहता था। लेकिन इसी के साथ आपको एक वीडियो दिखाना चाहता हूं। कल पूरे दिन हैशटैग ट्रेंड चलाने के बावजूद भी जो अंधभक्त हैं वो कुछ भी नहीं उखाड़ पाए, क्योंकि कल रात को एक वीडियो हमारे सामने आया दुबई से। सबसे पहले आप जरा उस वीडियो को अपनी स्क्रीन पर देखिए, उसके बाद जरा सोचिए कि एक्चुअली इन अंधभक्तों ने कल पूरे दिन में क्या ही अचीव कर लिया। तो देखा आपने आखिरकार किस तरीके से बुर्ज खलीफा के ऊपर महात्मा गांधी की तस्वीरें प्रदर्शित करी गई, उनके ऊपर पूरा शो चलाया गया, लाइट एंड साउंड शो चलाया गया, जो कि नरेंद्र मोदी के बारे में आज तक नहीं किया गया है। ये है अंधभक्तों को असली लात। अब ये तो थी महात्मा गांधी की बात, कुछ और चीजें जो आपके सामने रखना चाहता हूं इसी वीडियो के माध्यम से, क्योंकि कल कुछ और भी बेवकूफ़ी भरी बातें हैं जो हमारे सामने आई जिनको मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। सबसे पहले नरेंद्र मोदी का एक स्टेटमेंट, जहां पर नरेंद्र मोदी ने ऐसा बयान दिया जिसका कोई भी सेंस नहीं बनता। जरा देखिए स्टेटमेंट को नरेंद्र मोदी के अपनी स्क्रीन के ऊपर। नरेंद्र मोदी ने कल एक इंटरव्यू में बात बोली, पीएम मोदी ने कहा कि आलोचकों की कमी महसूस होती है।
क्यों बे ओवर एक्टिंग करता है साला? ओवर एक्टिंग की औलाद।
पीएम मोदी ने बकायदा ये बात बोली कि यार जो क्रिटिक्स हैं उनकी कमी महसूस हो रही है मुझे, फलाना हो रहा है, ढिमकाना हो रहा है। मोदी जी डेफिनेटली सही कह रहे हो, मोदी जी यहाँ पर सच बोल रहे हैं बिल्कुल, उनको क्रिटिक्स की कमी महसूस हो ही रही होगी, क्योंकि जितने भी क्रिटिक्स थे उन तमाम लोगों को तो मोदी जी ने यूएपीए लगाकर जेल के अंदर डाल दिया है। तो आखिरकार मोदी जी को याद तो आएगी ना उन लोगों की। इसी के साथ आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि कल गोदी मीडिया क्या कर रही थी, जहां पर गांधी दिवस पर नाथूराम गोडसे के ऊपर ट्वीट्स चलाए जा रहे थे, वहां पर गोदी मीडिया किस तरीके से इन ट्वीट्स का हिस्सा बन रही थी या फिर नाथूराम गोडसे का साथ देने का काम कर रही थी। आपको दिखाना चाहूंगा चमन चोपड़ा का एक ट्वीट। चमन चोपड़ा वो आदमी है जो पहले जी न्यूज में था, अब निकल करके न्यूज 18 इंडिया पे आ चुका है नफरत फैलाने के लिए। इसका नाम है अमन, लेकिन इसका काम है अशांति फैलाना। इसने क्या ट्वीट करा था जरा अपनी स्क्रीन पे एक बार देखिए। 84 से बड़ा नरसंहार 48 में हुआ था, जब गांधी जी की हत्या के बाद कथित गांधीवादी लोगों ने चितपावन ब्राह्मणों को ढूंढ ढूंढ कर मारा था। गोडसे ने गोली मारी, फांसी हुई, जिन्होंने सैकड़ों लोगों को मारा, हजारों लोगों को जलाया, बलात्कार किए, असंख्य ब्राह्मणों की नृशंस हत्या करी, उनका क्या? ये आदमी अपने ट्वीट के माध्यम से बताने की कोशिश कर रहा है कि बहुत बड़े दंगे हुए थे 48 में महात्मा गांधी के असैसिनेशन के बाद और बहुत सारे चितपावन ब्राह्मणों को मारने का उसमें काम किया गया था। लेकिन क्या है इसकी सच्चाई, ये जानने के लिए मैं ज़रा विकीपीडिया पे गया, गूगल सर्च पे गया और वहाँ पर मुझे ये पता चला, जो कि मैं आपको दिखाना चाहता हूँ आपकी स्क्रीन के ऊपर। जी हाँ, राइट्स हुए थे 1948 में, ये बात है जनवरी की, लेकिन कितने लोग इसमें मरे ये विकीपीडिया के हिसाब से अननोन है, कोई भी नहीं जानता कि कितने लोग मरे, लेकिन चमन चोपड़ा को सब कुछ पता है यहाँ पे। इसी के साथ जाते जाते आपको दो तस्वीरें और दिखाना चाहता हूँ। नरेंद्र मोदी अपने आप से कितने ज्यादा ऑब्सेस्ड हैं ये आपको पता चल जाएगा। दो तस्वीरें, एक तस्वीर जो दो दिन पहले हमारे सामने आई थी, inauguration of the Indian pavilion at Expo 2020 Dubai by Shri Piyush Goyal. Piyush Goyal ने इनॉग्रेशन करना है, लेकिन फोटो किसकी लगाई है? नरेंद्र मोदी की। चलिए ये तो फिर भी ठीक है, लेकिन अगला जो मैं आपको दिखाने वाला हूं इसी इवेंट की एक फोटो, इसी इवेंट के गेट की एक फोटो, जरा उसको देखिए। वहां पर लिखा गया है I am Gandhi, नीचे फोटो लगाई गई है, एक तरफ नरेंद्र मोदी, दूसरी तरफ दूसरी तरफ फोटो लगाई गई है राजनाथ सिंह और प्रफुल्ल पटेल की। लेकिन महात्मा गांधी की फोटो कहां पर? एक छोटी सी फोटो है जो टॉप पे आपको नजर आएगी, फोटो भी नहीं है प्रॉपर, एक स्केच है महात्मा गांधी का जो कि छोटा सा आपको ऊपर नजर आएगा। ये होती है सेल्फ ऑब्सेशन की हदें। इसी के साथ इस वीडियो को खत्म करना चाहूंगा और पूछना चाहूंगा आप लोगों से कि आखिरकार आपको कैसा लगा यह नया फॉर्मेट जहां पर मेरी सिर्फ आवाज सुनाई देती है लेकिन उसी जोश के साथ सुनाई देती है जिसके साथ आपको मेरी नॉर्मल वीडियोस में सुनने को मिलती होगी। कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा, जिससे कि आगे के लिए हमारे को पता चल पाए, समझ आ पाए कि हमारे को क्या करना है और क्या नहीं करना है। अभी के लिए इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मुलाकात होगी आप सब लोगों से अगली वीडियो में।